तो दोस्तों आज है 29 मार्च 2023 मार्केट में आज बहुत ही शानदार रिकवरी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 17,080 पॉइंट पे लगभग 0.76% तेजी के साथ। तो बात करेंगे इस वीडियो पे, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों, एकदम लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़, साथ साथ ग्लोबल मार्केट का अपडेट चेक करेंगे, एफ I S D S का डेटा यानी कारोबार कैसा देखने को मिला, सच में देख के शॉक्ड हो जाएंगे, पूरा पासा पलट गया। अब चले बिना किसी टाइम वेस्ट किए एक एक करके मैं सारे न्यूज़ सारे जानकारी आपके सामने रखता हूं। तो रिक्वेस्ट करूंगा एक छोटा सा कि प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों शुरू में जो न्यूज़ है वो एक बहुत मशहूर इन्वेस्टर्स की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया ग्लोबल इकोनॉमी के बारे में। तो इन्वेस्टर का नाम है जिम रॉजर। तो जिम रॉजर ने कुछ ऐसा कहा कि मच बिगर देन 2008। 2008 में क्या हुआ था आपको तो मालूम होगा अगर आपने जानकारी रखते हो तो। 2008 में वाला हुआ था फाइनेंशियल क्राइसिस, और उस फाइनेंशियल क्राइसिस में हर एक देश का जो इंडेक्स है 50%, कोई इंडेक्स 40% तो कोई इंडेक्स 70% तक गिर गया था। तो उन्होंने अपने स्टेटमेंट देते समय कुछ ऐसा बोला है, तो देखिए, investment guru Jim Roger feel the current global banking turmoil is not over yet. मतलब आज की डेट पे जो बैंकिंग क्राइसिस चल रहा है वो अभी तक खत्म नहीं हुआ, and can snowball into a much bigger crisis than the one in 2008। तो इनको लगता है, ये इनके अकॉर्डिंग कि 2008 में जो क्राइसिस हमें देखने को मिला उससे भी ज़्यादा बड़ा क्राइसिस दोस्तों इस बार देखने को मिल सकता है। उसके पीछे जो इन्होंने एक सेंटेंस में जो इसका बोल सकते हो कि पूरा पूरा रीज़न बोला है कि debt level have skyrocket across the world. अब देखिए क्या कुछ नहीं होगा वो तो समय बता देगा, बट इनका जो लास्ट यहाँ पे जो सेंटेंस इन्होंने यूज़ किया इसके साथ मैं एग्री कर सकता हूँ, क्योंकि हर एक कंट्री 2022 में हमने देखा था मैसिव रेट में जो कि रेपो रेट हाइक किया था, चाहे यूएस की बात करें चाहे यूरोपियन कोई भी देश हो गया, इवन इंडिया भी हमने देखा था बहुत बार रेपो रेट हाइक किया था आरबीआई ने, कभी 25 बीपीएस तो कभी 35 बीपीएस के आसपास। तो जिस वजह से जो यहाँ पे कर्जा मतलब डेट का जो लेवल है ना, कंपनी का हो या कोई देश का हो, बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, स्काई रॉकेट हो चुका है। तो दोस्तों इस बारे में आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, एक्सिस बैंक के कुछ इकोनॉमिस्ट ने अपना स्टेटमेंट दिया है। जैसे कि आपको मालूम है कि आरबीआई के एमपीसी के मीटिंग होगा अप्रैल के फर्स्ट वीक में और उसका आउटकम निकलेगा सिक्स अप्रैल को। तो उसके ऊपर बेस करके ये स्टेटमेंट दिया कि RBI expected to deliver 25 BPS hike on 6 April, rate cut by December 2023। मतलब उनके अकॉर्डिंग जो लगातार रेपो रेट हाइक हो रहा है उसको अगर मतलब इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ गया तो इस साल पे एंड पे या तो फाइनेंशियल ईयर 24 की एंड तक दोस्तों यहाँ पे रेपो रेट कट किया जा सकता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इस बार अगर हम बात करें जो कि पूरा पूरा चांस है 25 बीपीएस के आसपास रेपो रेट हाइक करने का। ऐसे ही दोस्तों एक्सिस बैंक की जो कुछ इकोनॉमिस्ट है, जैसे कि आप, आप देख सकते हो, उन्होंने यहाँ पे क्लियर कट स्टेटमेंट दिया। तो इस बारे में आपको क्या लगता है कि इस बार क्या फिर से 25 बीपीएस के आसपास रेपो रेट हाइक होगा? क्योंकि लास्ट डे भी हमने देखा था कुछ एनालिस्ट का मानना यह है या कुछ, अ, जो इकोनॉमिस्ट का मानना यह है कि इस बार हो सकता है कि रे-, रेपो रेट हाइक करने से पॉज करेगा आरबीआई, क्योंकि लगातार बैंक कोलैप्स भी हमें देखने को मिला। आपका ओपिनियन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना।
नेक्स्ट दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट अदानी ग्रुप के ऊपर फाइनली सुप्रीम कोर्ट के एक बहुत इंपॉर्टेंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर यानी चेयरपर्सन ने कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया कि एक्चुअल में उनको मीडिया की रिपोर्टर ने जो कि पूछताछ किया था कि भैया क्या चल रहा है अंदर, मतलब इन्वेस्टिगेशन का अभी रिपोर्ट भी नहीं आया तो कुछ भी अपडेट दे दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि चेयरपर्सन का नाम है माधवी पुरी बच, तो उन्होंने ऐसा कहा कि will submit investigation report to Supreme Court. तो जैसे कि आपको मालूम है कि आज की डेट में सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ही कारोबार चल रहा है अदानी ग्रुप के रिलेटेड, तो इन्होंने यहाँ पे मीडिया को क्लियर कट यही बोला, the regulator will submit an investigation report on the issue surrounding Adani group to the Supreme Court. तो एक्चुअल में बात यह है कि मीडिया को अगर बोल दिया तो यहाँ पे मीडिया ने मतलब पाँच को पचास कर देगा या तो पचास को पाँच सौ में कन्वर्ट कर देगा। तो जिस वजह से क्लियर कट इन्होंने यही बोला कि भैया हम जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं या जो भी डॉक्यूमेंट्स या जो भी डिटेल वगैरह है हम सुप्रीम कोर्ट को ही सबमिट डायरेक्टली करेंगे, वहाँ से ही आपको मतलब सारे के सारे जो अपडेट मिल जाएगा। तो ये बहुत अच्छी अपडेट है I think Adani group के लिए। नेक्स्ट दोस्तों, ग्लोबल मार्केट में फिर से हमें थोड़ा बहुत तेज़ी देखने को मिला। जैसे कि आप, आप देख सकते हो कुछ टाइम पहले अमेरिकन बाजार ओपन हो चुका है, ऑलमोस्ट आधा ट्रेडिंग सेशन खत्म हो चुका है। अभी अमेरिका के अंदर टाइम हुआ है यूएस के अंदर ऑलमोस्ट पौने एक बजे के आसपास। डाउ जोन्स जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडस्ट मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंडेक्स ट्रेड कर रहा है 0.71% तेज़ी के साथ। अभी देखिए आधा ट्रेडिंग यहाँ पे ट्रेडिंग सेशन बाकी है, तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ऊपर की तरफ और भी रिकवर हो सकता है, नीचे की तरफ गिरावट भी हो सकता है, but most of the chance ये है कि ऊपर की तरफ रिकवर कर जाए। इसके पीछे क्या लॉजिक है मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। आज अगर आप देखोगे शुरू से लेके अभी तक जो भी ट्रेडिंग सेशन खत्म हुआ है, जहाँ पे इंटरडे लो टच किया बत्तीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पॉइंट पे। अब ये लेवल क्यों इतना इंपॉर्टेंट मैं दे रहा हूँ, क्योंकि कुछ टाइम पहले जब डाउ जोन्स के अंदर रिकवर हो रहा था, बार बार आप देख लीजिए बत्तीस हज़ार पाँच सौ पचास कभी बत्तीस हज़ार पाँच सौ इसी लेवल के आसपास देखिए बार बार रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद हल्का फुल्का उसमें कमजोरी भी देखने को मिला, क्योंकि पिछले टाइम हमने देखा था यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, एक बार जैसे ही आज की डेट पे ये लेवल को ब्रेक करके जो कि डाउ जोन्स ऊपर पहुंच गया, तो कहीं ना कहीं उसी लेवल के आसपास एक अच्छा सपोर्ट भी मिल रहा है। तो जिस वजह से I guess कि अगर कोई खराब न्यूज़ या नेगेटिव न्यूज़ नहीं आया तो यहाँ पे डाउ जोन्स के अंदर एक अच्छा रैली आज रात को हमें देखने को मिल सकता है। जो कुछ भी होगा दोस्तों अपडेट मैं आपको टाइम टू टाइम देता जाऊँगा। रिक्वेस्ट करूँगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। नैस्डैक की बात करें, यहाँ पे पोजीशन काफ़ी बेटर है कंपेयर करें तो डाउ जोन्स, तो आप देख सकते हो नैस्डैक अभी सेम टू सेम टाइम पे 1.29% तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। बहुत अच्छी बात है। नैस्डैक के लिए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल 12000 के आसपास है, जो कि इसके पहले भी बहुत बार देखने को मिला था, काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस फेस किया। अब देखना यह है क्या आज रात को ही 12000 का इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक करके निकल जाएगा। तो ऑफकोर्स यहाँ पे कल भी अगर ठीक ठाक, क्योंकि कल तो वैसे ही रामनवमी की वजह से भारतीय बाजार बंद रहेगा, तो परसों इंडियन मार्केट जब ओपन होगा फ्राइडे के दिन, तो एक अच्छा ट्रेडिंग सेशन हमें देखने को मिल सकता है वीक खत्म होने से पहले। तो आज रात का जो यूएस मार्केट का क्लोजिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा इंडियन मार्केट के लिए। फिलहाल अगर हम बात करें इंडियन मार्केट तो क्लोज है, बट निफ्टी का जो फ्यूचर है वो तो अभी ओपन है। और जैसे कि अब आप देख सकते हो दोस्तों, निफ्टी फिफ्टी आज जहाँ पे क्लोजिंग दिया यानी सत्रह हज़ार अस्सी पॉइंट पे, निफ्टी फिफ्टी का जो फ्यूचर अभी ट्रेड कर रहा है लगभग 100 पॉइंट ऊपर सत्रह हज़ार एक सौ पचासी छियासी पॉइंट के आसपास। दूसरा इंपॉर्टेंट अपडेट यह है कि डॉलर इंडेक्स में फिर से हमें थोड़ा बहुत तेज़ी देखने को मिला। कमोडिटी बाजार की बात करें, मैं आपको थोड़ा सा कमोडिटी मार्केट का भी अपडेट दे देता हूँ। कमोडिटी मार्केट में थोड़ा बहुत मिक्स्ड रिएक्शन देखने को मिला, जैसे कि आप देख सकते हो ब्रेंट क्रूड के अंदर हल्का फुल्का कमजोरी, क्रूड ऑयल की बात करें तो हल्का फुल्का तेजी देखने को मिला। अब चलिए दोस्तों, ये तो ग्लोबल मार्केट का अपडेट मैंने आपको दे दिया। चलिए थोड़ा सा हम एफ I S D S का जो कारोबार देखने को मिला इंडियन मार्केट के अंदर, उसके ऊपर मैं आपको लेके चलता हूँ। बट उसके पहले दोस्तों, अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना और इस टाइप की वीडियो हर रोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, पास में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलना। दोस्तों आपको याद होगा मार्च के सेकेंड वीक से लेके थर्ड वीक तक, अभी तो फिलहाल फोर्थ वीक चल रहा है, थर्ड वीक तक क्या हुआ था, लगातार एफ I S ने इंडियन बाजार के अंदर सेल कर करके निकल रहा था, क्योंकि ऑफकोर्स यहाँ पे ग्लोबल मार्केट का भी सिचुएशन कुछ ठीक ठाक नहीं था, लगातार बैंक कोलैप्स कर रहा था। बट कहीं ना कहीं दोस्तों लास्ट दो दिन पे ये जो सीन था, ये जो सिनेरियो था वो बदल चुका है। जैसे कि अब आप देख सकते हो आज की डेट पे एफ I S ने टोटल नौ हज़ार छियानवे करोड़ का शेयर परचेज किया इंडियन मार्केट के अंदर, उसके अकॉर्डिंग मतलब सेल काफ़ी कम किया, सात हज़ार आठ सौ इक्यावन करोड़ का शेयर। आज जो टोटल नेट वैल्यू एफ एस द्वारा बाई हमें देखने को मिला 1245 करोड़ का शेयर, जो कि बहुत बड़ी बात है। एफ I S ने कल भी हमने देखा था, मतलब येस्टरडे भी हमने देखा था, काफ़ी हद तक खरीदारी किया था, आज भी खरीदारी किया। डी I S की बात करें, डी I S ने भी दोस्तों आज के रेट पे खरीदारी किया, डी I S ने कोई भी सेल फेल नहीं किया। टोटल जो टोटल बाई किया इंडियन मार्केट के अंदर डी I S ने, मतलब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने दस हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ का शेयर, उसके अगेंस्ट सेल किया नौ हज़ार तीन सौ तिहत्तर करोड़ का शेयर। आज डी I S ने भी लगभग 822 करोड़ का खरीदारी किया इंडियन मार्केट के अंदर। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें आज डी I S का पोजीशन हो या एफ I S का पोजीशन हो, यहाँ पे गेन के अकॉर्डिंग ही देखने को मिला, मतलब पॉजिटिव में देखने को मिला। तो दोस्तों अब भी अब अगर हम बात करें तो देखिए कल इंडियन मार्केट क्लोज रहेगा, तो कल यूएस मार्केट ओपन होगा, निफ्टी फिफ्टी का फ्यूचर ओपन होगा, तो उसके ऊपर बेस करके कहीं ना कहीं दोस्तों परसों जो मार्केट का प्रेडिक्शन ऊपर वीडियो मैं आपको कल दे दूंगा। तो बस रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। और आज के डेट में निफ्टी एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास कहीं ना कहीं क्लोजिंग दिया, तो कल का जो एनालिसिस रहेगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा परसों मार्केट के लिए। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।